हलो प्रेंट्स मोबाइल मेट में आप सभी का स्वागत अगर आपने अभी देगा हमारे चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो सबस्क्राइब करें ताकि सबसे पहले मिले आपको नई अपडेट अब है चैनल का पहला सवाल पहले का ए एफ एक्स बराबर में दे रहा है एक्स प्लस एक बटा तीन साइन लोग एक्स केर यानि साइन का जो थीट है वो लोग एक्स केर है एक्स बराबर नहीं है जीरो एक्स बराबर जीरो ए तो जीरो और एक्स बराबर जीरो पर अपने को स तत्तंतता का प्रिक्षन करना यानि फलन सतत है कि नहीं चेक करना है अपने को तो सबसे पहले निकालेंगे आपने को पता हूना ची कि सतत फलन उने के लिए तीन चीजी निकालने पड़ती है लहल रह एचल और एपोब ये ठीका ये लहल का मतलब होता है कि 22 एमार एचल का मत कितना है 0 तो यह आ गया 0 उसके बाद में निकालेंगा है LHL LHL का मतलब होता है limit h tend to 0 f a minus h limit h tend to 0 f a minus h a minus h का मतलब 0 minus h या निया x का मान x बराबर 0 दे रहा है तो यह बराबर कितना हो गया 0 और limit h tend to 0 f minus 0 minus h करेंगे तो minus h आ जाएगा तो अब x कीज़गा क्या पूट करना है अपने को फलन में minus h तो जहां पर भी x है इस फलन में वहाँ पर क्या लिखना है minus h तो limit h tend to 0 x कीज़गा क्या लिखना है minus h 1 plus 1 बटा 3 sin log minus h का क्या करना है square तो limit h tend to 0 minus h 1 plus 1 बटा 3 sin log h square यानि minus h का square करेंगे तो जाएगा log square हो गए इसके बाद में अच्की जिगा क्या लिखना है अपने को 0 तो यह अच्की जिगा 0 लिखेंगे तो यह 0 into 1 plus 1 बटा 3 sin log 0 तो 0 into 1 plus 1 बटा 3 और sin log 0 का मान होता है अनन्न तो यह आ जाएगा अनन्न और 0 से इसको गुणा करेंगे पूरी को तो कितना आ जाएगा यह 0 तो LHL आ गया 0 इसे क्याल निकालना है अपने को आरहेचल आरहेचल का मतलब होता है लिमीट ऐसे टेंड टू जीरो अफ्ए पलस अच होता है f अपलस अच लिमी तो जो फलन दे रहोगा उसमें एकस्जिज गरेंगे आच से अच गुनौळ एक प्लस एक बटा तीन साइन लोग अच स्केर अब अच की जगह क्या लिखना है अपने को जिरो लिखना है तो जिरो एंटू एक प्लस एक बटा तीन साइन लोग अच की जगह क्या लिखेंगे जिरो तो 0 लिखे हैं तो 0 इंटू 1 पुलस 1 उटा 3 साइन लोग 0 साइन लोग 0 का मान अनत होता है और 0 से एक गुणा होगा तो यह भी कितना आ जाएगा 0 तो आरहेचल कितना निकला है बना 0 उससे पहले लहेचल भी कितना निकला था 0 उसके बाद में उससे पहले F-O-P F-O-P का मान भी कितना निकला था 0 निकला था तो इसका मतलब F-O-P L-H-L R-H-L तिननों का ही मान कितना है 0 तिननों जिरो के बराबर आगे तो इसका मतलब क्या होगा कि फलन जो दे रखा है x ब्राबर 0 पर क्या होगा सतत होगा यह पुने को चेकरना तो फलन x ब्राबर 0 पर क्या स्तत या निस्तत होने के लिए lhl, rhl और फलन का मान उस पर क्या होना चाहिए ब्राबर होना चाहिए तिन्नों ब्राबर हों में तो फलन क्या हो जाएगा सते तो जाइगा